Welcome to Bharatvarsh classes. प्यारे बच्चों, हम लोग आज कक्षा आठ Jcert विज्ञान के सौ अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को करेंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी जानते हो कि डेली सुबह सात बजे हम लोग विज्ञान के प्रश्नों को हल करते हैं और एक सप्ताह में मैंने आपको जितने भी प्रश्न उत्तर करवाए हैं उन सभी प्रश्नों का रिवीजन हम संडे के दिन करते हैं। तो वही रिवीजन हम लोग करने वाले हैं बच्चों, एक धुआंधार तरीके से, एक शानदार तरीके से। तो आप लोग तैयार हो जाइए, पेन और कॉपी को ले लीजिएगा। आप लोग इनके उत्तर को जितने बच्चों ने नोट किया है तो आप अपनी तैयारी को देखिए बच्चा कि कितनी चीज़ें आपको याद है। आप इस वीडियो को इस तरह देखिए कि यह आपका एग्ज़ाम हो रहा है और आप कितना स्कोर कर पा रहे हो। तो चलिए, तैयार हैं आप सभी। प्रथम प्रश्न दे रखा है बच्चों, मानव नेत्र वस्तु का प्रतिबिंब किस भाग पर बनाता है? A retina, B iris, C cornea, D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है ए रेटिना। रेटिना पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है और कितने देर के लिए बनता है? एक बट्टे सोलह सेकेंड के लिए। ये आपको ध्यान में रखना है। प्रश्न संख्या दो है, श्वेत प्रकाश कितने रंगों का मिश्रण है? ए चार, बी पाँच, सी आठ, डी सात। तो सही विकल्प है डी सात। प्यारे बच्चों, यह जो वीडियो है आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगी। आप लोग विश्वास कीजिए, यह वीडियो आप लोगों के लिए रामबाण साबित होगी। इन सौ प्रश्नों में से आपके एग्जाम में फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट तक आ सकता है। ठीक है, फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट तक आपको आ सकता है। तो आप लोग एकदम ध्यान से देखिए, सब कुछ अभी दिमाग से निकाल दीजिए कि नहीं हमें सिर्फ यह देखना है और इसे पूरा देखना है। प्रश्न संख्या तीन यहाँ दे रखा है, मानव नेत्र के रंगीन भाग को क्या कहते हैं? A cornea, B iris, C retina, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है आइरिस। कई बार आपके विकल्प में पारी तरीका दिया जाता है जो कि आइरिस का हिंदी रूप होता है। तो पारी तरीका बोले या फिर आइरिस बोले, उसे हम लोग मानव नेत्र का सबसे रंगीन भाग होता है। रेटिना क्या करता है? हमने प्रश्न संख्या एक में पढ़ा था, जो वस्तु का प्रतिबिंब बनाता है एक बट्टे सोलह सेकेंड के लिए। आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है? ए सदैव, बी कभी कभी, सी कभी नहीं, डी विशेष समय पर। तो इसका सही विकल्प क्या है? सदैव। आपतन कोण परावर्तन कोण के सदैव बराबर होता है। प्रश्न संख्या पांचवा है, वस्तुओं को स्पष्ट देखने के लिए न्यूनतम दूरी होती है? ए सौ सेंटीमीटर, बी पचास सेंटीमीटर, सी दस सेंटीमीटर, डी पच्चीस सेंटीमीटर। बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है बच्चों डी पच्चीस सेंटीमीटर। न्यूनतम पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी होनी चाहिए, तभी आप वस्तुओं को स्पष्ट रूप से देख सकते हो।
प्रश्न संख्या छठा है, इनमें से कौन खरीफ फसल है? ए गेहूं, बी आलू, सी धान, डी सोयाबीन। तो खरीफ फसल क्या होता है बच्चों? जो गर्मी के मौसम में यहाँ पे बोया जाता है। गर्मी का जो फर्स्ट बरसात होता है, यानी जून जुलाई के प्रारंभ में यहाँ पे ये बोया जाता है। तो कौन सा होगा सही विकल्प? सही विकल्प होगा धान। धान हम लोग बरसात में लगाते हैं। यहाँ पे धान हो गया, मक्का हो गया, ये सभी यहाँ पे खरीफ की फसलें होते हैं। गेहूं, आलू ये दोनों रबी की फसलें हैं, ठंड के मौसम में बोई जाती है। इसके बाद चना भी हो गया रबी की फसल। प्रश्न संख्या सातवां है, इनमें से कौन रबी फसल है, यानी अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है? चना, बी मक्का, सी धान, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है बच्चों ए चना। चना यहाँ पे अक्टूबर नवंबर में लगाया जाता है। इसके बाद आलू भी, मटर भी, ये सभी रबी की फसलें होती है। मक्का, धान ये खरीफ की फसलें हैं, ये जून जुलाई में बोई जाती है। आठवां प्रश्न यहाँ पे है, स्वपोषी का उदाहरण है। स्वपोषी उसे कहते हैं जो अपना पोषण स्वयं करता हो। ए गाय, बी मानव, सी अमरूद का पेड़, डी शेर। तो बच्चों बताइए इनमें से कौन अपना भोजन के लिए किसी और पर निर्भर नहीं होता है? गाय अपने भोजन के लिए घास पर निर्भर है, मानव अपने भोजन के लिए पेड़ पौधों पर और जीव जंतुओं पर निर्भर है। पेड़ पौधों से उसे फल फूल, सब्जियां, चावल, दालें प्राप्त होती है, मसाला प्राप्त होता है। जीव जंतुओं से उसे दूध, अंडा, मांस, मछली प्राप्त होता है। शेर अपने भोजन के लिए जंतुओं पर निर्भर है। अमरूद का पेड़ किसी पर निर्भर नहीं होता है और अपना भोजन स्वयं बनाता है, तो स्वपोषी होगा अमरूद का पेड़। और जो दूसरे पर निर्भर होते हैं बच्चा, उसे बोलते हैं विषमपोषी या फिर परपोषी। प्रश्न संख्या नौवां है, फसलों के फसलों से अनाज को अलग करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। ए कटाई, बी दौनी, सी ओसाई, डी इनमें से सभी। बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है बी दोनी, उसे हम लोग दोनी कहते हैं, दोनी करना। दसवां प्रश्न है, दानों को भूसे से अलग करना कहलाता है। ए कटाई, बी जुताई, सी थ्रेसिंग, डी निराई। बताइए इसमें कहीं कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका सही विकल्प होगा सी थ्रेसिंग। दाने से भूसों को अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। प्रश्न संख्या ग्यारहवां है, मोमबत्ती की ज्वाला का कौन सा भाग सबसे गर्म होता है? ए बाह्य क्षेत्र, बी मध्य क्षेत्र, सी आंतरिक क्षेत्र, डी तलमंडल। कौन सा भाग सबसे गर्म होता है? तो सही विकल्प है ए बाह्य क्षेत्र। तो इसका सही विकल्प आप लोग ए में लगा लीजिएगा।
प्रश्न संख्या बारहवां दे रखा है, मोमबत्ती की ज्वाला का मध्य भाग कैसा दिखाई देता है? ए काला, बी लाल, सी हरा, डी पीला। तो सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है बच्चों पीला, वह पीले रंग का दिखाई देता है। प्रश्न संख्या तेरहवां है, तेल में लगी आग को किस अग्निशामक द्वारा बुझाया जाता है? A carbon dioxide, B oxygen, C O और डी एन। इसका सही विकल्प है सी ओ टू, ऑप्शन ए। तेल में आग लगेगा तो उसे हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड से बुझाएंगे, सी ओ टू से। क्यों बुझाएंगे? क्योंकि तेल में लगी आग को हम लोग पानी से नहीं बुझा सकते हैं। पानी से बुझाएंगे तो पानी नीचे चला जाएगा और तेल उसके तली में ऊपर तैरता रहेगा और आग नहीं बुझेगी। इसीलिए हम लोग उसे कार्बन डाइऑक्साइड से बुझाते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड से हम लोग विद्युत का उपकरणों में जो आग लगती है बच्चों, उसे भी हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड से बुझाते हैं, क्योंकि विद्युत उपकरणों में लगी आग को यदि हम लोग पानी से बुझाएंगे तो पानी विद्युत का सुचालक है, उससे हमें करंट लग सकता है, इसीलिए हम लोग उसे कार्बन डाइऑक्साइड से बुझाते हैं। ज्वाला के कितने क्षेत्र होते हैं? ए चार, बी पाँच, सी तीन, डी दो। तो इसका सही विकल्प है सी तीन, इसके तीन <coughs> क्षेत्र होते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, विद्युत उपकरणों में लगी आग बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक है? ए पानी, B petrol, C carbon dioxide, D इनमें से सभी। तो अभी हमने बताया कि कार्बन डाइऑक्साइड से उसे हम लोग बुझाते हैं, पानी पेट्रोल से नहीं बुझा सकते हैं। प्रश्न संख्या सोलहवां है, इंद्रधनुष बनने के पीछे कौन सी प्रक्रिया निहित है? बी परावर्तन, ए परावर्तन, बी वर्ण विक्षेपण, सी अपवर्तन, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प क्या होगा? वेरी गुड, बी वर्ण विक्षेपण होगा। प्रश्न संख्या सत्रहवां है, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस रहता है? ए उत्तल लेंस, बी अवतल लेंस, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कौन सा लेंस रहता है मानव नेत्र में? वेरी गुड, उत्तल लेंस होता है। प्रश्न संख्या अठारहवां है, सौर परिवार का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? ए पृथ्वी, बी बृहस्पति, सी बुध, डी शुक्र। तो कई बच्चे इस प्रश्न में कंफ्यूज रहते हैं, वे बोलते हैं कि सर पृथ्वी, यहाँ पे जो बुध है वो सूर्य से सबसे सामने है, तो सबसे गर्म ग्रह तो बुध होना चाहिए, लेकिन नहीं बच्चा, बुध सबसे गर्म ग्रह नहीं है, क्योंकि बुध का बुध में कोई भी वायुमंडल नहीं है, वह प्रकाश की किरण को अवशोषित नहीं करता है। लेकिन शुक्र यहाँ पे जो है वह प्रकाश की किरण को अवशोषित करता है क्योंकि उसमें वायुमंडल है। तो यहाँ पे शुक्र सबसे गर्म ग्रह होगा, यहाँ पे शुक्र सही विकल्प है। शुक्र की बात करें तो शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा बहन, सांझ का तारा, भोर का तारा, सबसे चमकीला ग्रह कहा जाता है। ये चार बातें आपको ध्यान में रखनी है। बात करें बृहस्पति की तो बृहस्पति सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह होता है। बात करें पृथ्वी को तो एकमात्र ग्रह जिस पर जीवन संभव है, जिसे नीला ग्रह भी कहा जाता है, और पृथ्वी सूर्य से तीसरे नंबर की ग्रह है। प्रश्न संख्या उन्नीसवां है, इनमें से किस ग्रह को सांझ का तारा कहा जाता है? तो मैंने अभी आपको बताया कि शुक्र को सांझ का तारा, भोर का तारा, चमकीला ग्रह, पृथ्वी की जुड़वा बहन, सबसे गर्म ग्रह कहा जाता है। तो सही विकल्प है सी शुक्र। मंगल को हम लोग लाल ग्रह कहते हैं। मंगल और बृहस्पति के बीच क्षुद्र ग्रह की पट्टी होती है। प्रश्न संख्या बीसवां यहाँ दिया गया है, इनमें से कौन प्राकृतिक उपग्रह है? ए बृहस्पति, बी सूर्य, सी आर्यभट्ट, डी चंद्रमा। उपग्रह क्या होते हैं? वे जो ग्रहों के चक्कर लगाते हैं। तो चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। बृहस्पति ग्रह है, सूर्य तारा है और आर्यभट्ट कृत्रिम उपग्रह है। प्रश्न संख्या इक्कीसवां है, किस ग्रह को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं? ए शुक्र, बी बृहस्पति, सी शनि, डी मंगल। तो हमने अभी इसके बारे में चर्चा की कि शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहते हैं। शनि के चारों ओर वलय होता है। प्रश्न संख्या बाईसवां है, किस ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है? ए शनि, बी मंगल, सी शुक्र, डी पृथ्वी। बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है मंगल। मंगल को लाल ग्रह कहते हैं, पृथ्वी को नीला ग्रह कहते हैं। तेईसवां प्रश्न है, कौन सा बल सौर परिवार के सदस्यों को बांधे रखता है? ए चुंबकीय बल, बी विद्युत बल, सी गुरुत्वाकर्षण बल, डी नाभिकीय बल। तो इसका सही विकल्प है सी गुरुत्वाकर्षण बल। प्रश्न संख्या चौबीसवां है, पृथ्वी का निकटतम ग्रह कौन सा है? ए मंगल, बी शुक्र, सी दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चा मैं ग्रहों को क्रम के अनुसार बता देता हूँ। पहले नंबर पर बुध है, फिर शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। तो पृथ्वी के इधर शुक्र है और इधर मंगल, तो दोनों ही इसके आजू बाजू हैं। तो दोनों आपके विकल्प में हो सकता है कि मंगल ना देकर यहाँ बृहस्पति लिख दिया हो, तो आपको शुक्र में लगाना है। और हो सकता है कि यहाँ शुक्र ना लिखकर बृहस्पति लिख दिया हो तो मंगल में लगाना है। यानी इन दोनों में से कोई एक दे तो आपको मंगल चुनना है या फिर शुक्र को चुनना है।
प्रश्न संख्या पच्चीसवां है, सौर परिवार का सबसे चमकीला ग्रह कौन है? ए बुध, बी शुक्र, सी नेपच्यून, डी पृथ्वी। बताइए सही विकल्प क्या है? तो शुक्र यहाँ पे सही विकल्प है। बच्चों हमने 25 क्वेश्चन को कर लिया, बताइए किसमें कितने बच्चों को अभी तक का स्कोर पच्चीस बट्टे पच्चीस रहा है। तो प्यारे बच्चों आप लोगों की तैयारी एक शानदार और धमाकेदार वाली हो रही है और आपको दृढ़ प्रतिज्ञा करनी है कि जब तक हम लोग इसे पूरा नहीं करेंगे तब तक छोड़ेंगे नहीं। वो कहते हैं ना कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो हमें पूरा इसे करना है और एक शानदार तरीके से करना है। प्रश्न संख्या छब्बीसवां है, बर्फ पर चलने पर हम फिसल जाते हैं क्योंकि बर्फ की सतह पर घर्षण ए अधिक होता है, बी कम होता है, सी शून्य होता है, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है बच्चों कम होता है, बर्फ की सतह पर घर्षण कम होता है। ठीक है। प्रश्न संख्या सत्ताईसवां है कि जिस द्रव के उपयोग से घर्षण कम हो जाता है उसे क्या कहते हैं? ए स्नेहक, बी घर्षण, सी बल, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है ए स्नेहक, उसे हम लोग स्नेहक कहते हैं। बच्चों कई बच्चों के दिमाग में विचार आते हैं कि नहीं चलो इसे हम लोग बंद करके दूसरी चीज़ देते हैं। बच्चों मानवीय स्वभाव ही होता है कि जब भी आप कुछ अच्छी चीज़ें करने जाते हो तो आपके दिमाग में कई तरह के विचार आते हैं। तो बच्चों आपको उन विचारों को त्याग कर अपने करियर की ओर फोकस करना है, अपने एग्जाम्स की ओर फोकस करना है कि आप ये चीज़ें बाद में भी कर सकते हो, लेकिन यदि आपका एग्ज़ाम सामने है तो आप पहले पढ़ाई कीजिएगा, उसके बाद बाद की चीज़ें करना है। ठीक है। तो प्रश्न संख्या अट्ठाईसवां यहाँ है कि बॉल बेयरिंग के उपयोग से ए घर्षण घटता है, बी घर्षण बढ़ता है, सी कोई प्रभाव नहीं पड़ता, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है बी घर्षण, सॉरी घर्षण बढ़ता नहीं है, घर्षण घटता है। विकल्प बी में नहीं लगाइएगा, ऑप्शन ए सही है, घर्षण घटता है। इसमें क्या होगा? घर्षण घटेगा। उनतीसवां है, निम्न में से कौन प्राकृतिक रेशा है? प्राकृतिक रेशा जो प्राकृतिक रूप से प्राप्त हो। ए ऊन, B nylon, C rayon, D polyester. तो इसका सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है ए ऊन, ऊन या फिर रेशम। यहाँ पे प्राकृतिक रेशा है। नायलॉन, रेयॉन, पॉलिएस्टर ये तीनों संश्लेषित या फिर कृत्रिम रेशा हैं। प्रश्न संख्या तीसवां है, पॉलीथीन किस प्रकार का प्लास्टिक है? A melamine, B thermoplastic, C रेशम, डी पॉलीवुड। बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है बी थर्मोप्लास्टिक। बहुत बढ़िया। प्यारे बच्चों आप लोगों को वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ बच्चा इस वीडियो को लाइक करते चलिएगा। बच्चों इससे हमें भी मोटिवेशन मिलता है कि नहीं बच्चे लाइक कर रहे हैं, चीज़ों को पसंद कर रहे हैं, तो बच्चों हम एक और शानदार तरीके से और आपके लिए जी जान लगा के आपको तैयारी करवाएंगे।
और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर कीजिएगा बच्चा। इकतीसवां प्रश्न है, नेत्र का वह भाग जो इसमें प्रवेश होने वाले प्रकाश को नियंत्रित करता है। A iris, B lens, C cornea, D retina. बताइए सही विकल्प क्या है? तो इसका सही विकल्प है बच्चा ए आइरिस। जो इसमें प्रकाश को नियंत्रित करता है उसे हम लोग आइरिस या पारितरिका भी कहते हैं। प्रश्न संख्या बत्तीसवां है, कोण हमेशा बराबर होता है? ए आपतन कोण और परावर्तन कोण, बी आपतन बिंदु और अभिलंब, सी आपतित किरण और परावर्तित किरण, डी अपवर्तक सतह और परावर्तक सतह। तो इसके बारे में हमने अभी पढ़ा कि आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होते हैं, तो ऑप्शन ए सही है। प्रश्न संख्या तैंतीसवां है, समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है। ए आभासी, बी सामने, सी वास्तविक, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है ए आभासी। समतल दर्पण में बना प्रतिबिंब आभासी होता है। प्रश्न संख्या चौंतीसवां है, निम्न में कौन नर हार्मोन है? A oestrogen, B testosterone, C Piyush ग्रंथि, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प क्या है बच्चा? इसका सही विकल्प है बी टेस्टोस्टेरोन। टेस्टोस्टेरोन यहाँ पे नर हार्मोन है, एस्ट्रोजन यहाँ पे मादा हार्मोन होता है। प्रश्न संख्या पैंतीसवां है, इंसुलिन की कमी के कारण होता है। ए मधुमेह, बी घेंघा, सी बौनापन, डी मलेरिया। तो इसका सही विकल्प है मधुमेह। घेंघा यहाँ पे जो होता है वो आयोडीन की कमी से होता है। मलेरिया मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है। प्रश्न संख्या छत्तीसवां है, मनुष्य की कोशिका के केंद्रक में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? ए बाईस जोड़ा, बी चौबीस जोड़ा, सी तेईस जोड़ा, डी पच्चीस जोड़ा। बताइए सही विकल्प क्या है? तो हमारा सही विकल्प है तेईस जोड़ा, यानी छियालीस, छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। सैंतीसवां है, लड़के के गले, लड़कों के गले में उभरा हुआ भाग क्या कहलाता है? A larynx, B Adam's apple, C thyroid, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है बी एडम्स एप्पल। जो लड़कों के गले में उभरा हुआ भाग रहता है उसे हम लोग एडम्स एप्पल कहते हैं। प्रश्न संख्या अड़तीसवां है, लोहे के पुल को जंग से बचाने के लिए किस धातु का विद्युत लेपन किया जाता है? ए चांदी, B chromium, C zinc, D tin. तो बच्चों हम लोग जानते हैं कि लोहा जब भी नमी के संपर्क में आएगा तो उसमें जंग लग जाएगी, और जंग लगने के लिए हम लोग उसमें पेंट करते हैं और हम लोग उस पर परत चढ़ाते हैं। चांदी तो बहुत महंगा होगा, क्रोमियम, क्रोमियम भी महंगा होगा, जिंक जस्ते की परत हम लोग उसमें चढ़ाते हैं ताकि हम लोग उसे जंग से बचा सकें।
आप लोग के घर में भी लोहे का गेट होता है तो आप लोग उसमें पेंट करते हो, क्यों करते हो? ताकि वह जंग से बचे। प्रश्न संख्या उनतालीसवां है, वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना, यहाँ पे जलना होगा, जलना शुरू करता है उसे क्या कहते हैं? ए ज्वाला, बी ज्वलनशील, सी ज्वलन ताप, डी ऊष्मा। तो सही विकल्प क्या है? ऑप्शन सी ज्वलन ताप। उसे हम लोग ज्वलन ताप कहते हैं। आप लोग इसे सुधार लीजिएगा, ये चलना हो गया है लेकिन ये जलना होगा। प्रश्न संख्या चालीसवां है, आवर्तकाल का मात्रक है। A metre, B kilogram, C आयाम, डी सेकेंड। तो मीटर नहीं होगा, मीटर दूरी का होगा और यहाँ पे किलोग्राम भार का होता है, सेकेंड यहाँ पे सही विकल्प है। प्रश्न संख्या इकतालीसवां है, ध्वनि की प्रबलता किसके, किस कारक पर निर्भर करती है? ए तारत्व, बी आयाम, सी शोर, डी इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करेगी? बताइए। ध्वनि की प्रबलता आयाम पर निर्भर करती है। इसका सही विकल्प है बी। प्रश्न संख्या बयालीसवां है, एलपीजी का पूरा नाम क्या है? एलपीजी गैस जो हमारे घरेलू घरेलू जो चूल्हा होता है उसमें हम लोग सिलेंडर में भरते हैं। A low processor gas, B low pressure gas, C liquefied petroleum gas, D loaded pressure gas. तो सही विकल्प क्या है बच्चा? सही विकल्प है C liquefied petroleum gas. Very very important है बच्चा, जो यह प्रश्न मैं करवा रहा हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कई बार आपके एग्जाम्स में ये प्रश्न रिपीट भी हो चुका है। तो इसका सही विकल्प होगा सी लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। प्रश्न संख्या तैतालीसवां है, एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित वस्तु अथवा अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल कहलाता है। ए चुंबकीय बल, बी गुरुत्वाकर्षण बल, सी घर्षण बल, डी स्थिर वैद्युत बल। बताइए सही विकल्प क्या है? तो इसका सही विकल्प है डी स्थिर वैद्युत बल। एक आवेशित वस्तु द्वारा किसी दूसरी आवेशित या अनावेशित वस्तु पर लगाया गया बल स्थिर वैद्युत बल कहलाता है। प्रश्न संख्या चौवालीसवां है, निम्न में कौन मादा हार्मोन है? A oestrogen, B testosterone, C T S H, D Piyush ग्रंथि। तो टेस्टोस्टेरोन के बारे में पढ़ा है कि ये ये नर हार्मोन है। ए होगा एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन मादा हार्मोन होता है। पैंतालीसवां प्रश्न है, निम्न में कौन प्रदीप्त वस्तुएं हैं? प्रदीप्त वस्तुएं वे होती है जिससे हमें रोशनी मिलती है। ए लकड़ी, बी सूर्य, सी मानव, डी पत्ता। तो केवल सूर्य यहाँ पे होगा प्रदीप्त वस्तुएं, सूर्य से ही यहाँ पे उजाला मिल रहा है। लकड़ी, मानव, पत्ता से कोई भी उजाला नहीं मिलता है।
प्रश्न संख्या छियालीसवां है, निम्न में कौन अप्रदीप्त वस्तुएं हैं? बच्चा अप्रदीप्त वस्तुएं किसे बोलेंगे? जिनसे हमें रोशनी नहीं मिलती है। ऑप्शन है ए दर्पण, बी आग, सी विद्युत बल्ब, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है बच्चों ए दर्पण। दर्पण से हमें रोशनी नहीं मिलती है। आग को जलाएंगे तो रोशनी होगा, विद्युत बल्ब से भी रोशनी मिलती है, तो ये दोनों प्रदीप्त वस्तुएं हैं। सूर्य भी प्रदीप्त वस्तु है। प्रश्न संख्या सैंतालीसवां है, जन्म लेने वाले शिशु के लिंग निर्धारण के लिए जिम्मेवार कोशिका की संरचना को कहते हैं। ए गुणसूत्र, बी कोशिका द्रव्य, सी केंद्रक, डी प्लाज्मा झिल्ली। बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है ए गुणसूत्र, उसे हम लोग गुणसूत्र कहते हैं। प्रश्न संख्या अड़तालीसवां है, इनमें से कौन विद्युत धारा का सुचालक है? विद्युत धारा का सुचालक का अर्थ क्या है कि जिसमें से करंट पास हो सकता है। ए लकड़ी, बी रबड़, सी कागज, डी पीतल। तो लकड़ी नहीं होगा, लकड़ी यहाँ पे सूखी लकड़ी की बात हो रही है। कागज नहीं होगा, रबड़ में भी नहीं होगा, पीतल, पीतल में हो जाएगा। तो यहाँ पे विद्युत धारा का सुचालक पीतल होगा। उनचासवां प्रश्न है, इनमें से कौन विद्युत धारा का कुचालक है? कुचालक जो अच्छा चालक ना हो, जिसमें से विद्युत पास ना हो। ए तांबा, बी लोहा, सी ग्रेफाइट, डी प्लास्टिक। तो तांबा, लोहा, ग्रेफाइट में विद्युत यहाँ पे पास हो जाएगा, लेकिन प्लास्टिक में पास नहीं होगा, तो प्लास्टिक सही विकल्प है। पचासवां प्रश्न है, किस कोशिकांग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है? ए तारक काय को, बी माइटोकॉन्ड्रिया को, सी क्रोमोसोम को, डी लाइसोसोम को। सही विकल्प क्या है बच्चा? सही विकल्प है डी लाइसोसोम। लाइसोसोम को हम लोग यहाँ पे क्या बोलते हैं? आत्महत्या की थैली बोलते हैं। ये आपको ध्यान से रखना है। सुसाइडल बैग इंग्लिश में बात करें तो उसे हम लोग इंग्लिश में सुसाइडल, सुसाइडल बैग भी कहते हैं। ठीक है, तो बताइए आप लोगों को 50 में से कितने स्कोर हुए हैं अभी तक? एक दो स्कोर कम भी हुए होंगे बच्चा। 50 में कम से कम आप लोगों को पैंतालीस, पैंतालीस हुआ होगा तो आप लोग अभी एकदम बेस्ट कंडीशन में हो, बेस्ट हो। आप लोगों को अभी और अच्छे से इस प्रश्नों को रिवीजन कीजिएगा। अभी हम लोग करने वाले हैं इक्यावन से लेकर सौ तक, तो बिल्कुल भी आपको हटना नहीं है, आपको बने रहना है हमारे साथ। पानी आप लोग पी सकते हो, आप लोग पानी पी लीजिए और फिर से हम लोग करते हैं, तो जल्दी से पानी पी लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं इक्यानवा प्रश्न। जो प्रश्न संख्या इक्यानवा दे रखा है, क्लोरोप्लास्ट किसमें पाया जाता है? ए जंतु कोशिका में, बी पौधा कोशिका में, सी दोनों, डी किसी में भी नहीं। तो बच्चा इसका सही विकल्प है बी पौधा कोशिका में। जंतु कोशिका में क्लोरोप्लास्ट नहीं पाया जाता है। प्रश्न संख्या बावनवा है, अमीबा एकल कोशिकीय जीव है, इसके एक ही कोशिका में होता है।
ए पाचन, बी अंतःग्रहण, सी अवशोषण एवं उत्सर्जन दोनों, डी या सभी क्रियाएं। तो सही विकल्प होगा डी या सभी क्रियाएं। बच्चों आप लोग थके तो नहीं हो? बच्चों आप लोगों को जब भी लगे कि हम पढ़ाई करते हुए बोर हो रहे हैं तो एक बार अपने माता-पिता के आंखों में देख लेना, कितनी उम्मीद लगाकर आपसे वे बैठे हुए कि हमारी बेटी है तो आगे चलकर नौकरी करेगी, अपने घर का नाम रोशन करेगी, अपने गांव का नाम रोशन करेगी। बच्चे आप लड़के हो तो आपसे भी माता-पिता बहुत उम्मीद लगा के बैठे हुए हैं। तो बच्चा आपको उन्हें धोखा नहीं देना है, उनसे आप मन लगा के पढ़िए बच्चा, ताकि आपको अपने माता-पिता, अपने भाई-बहन का गर्व, सीना गर्व से चौड़ा हो जाए, उनके लगे कि हाँ मेरा भाई है तो सबसे तेज है, सबसे होशियार है। थकना नहीं है, रुकना नहीं है। प्रश्न संख्या तिरपनवा यहाँ दे रखा है, एक मुलायम धातु जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है। ए पारा, बी सोडियम, सी सोना, डी चांदी। तो सही विकल्प है बी सोडियम। क्या होगा? सोडियम, जिसे हम लोग आसानी से काट सकते हैं और इसे हम लोग मिट्टी के तेल में डुबा कर रखते हैं क्योंकि यह बहुत ही क्रियाशील धातु होती है। प्रश्न संख्या चौवनवा लगाते हैं। प्रश्न संख्या चौवनवा है, एक अधातु जिसमें चमक होती है। ए कोयला, B iodine, C sulphur, D bromine. तो इसका सही विकल्प है बी आयोडीन। आयोडीन में चमक होती है। प्रश्न संख्या पचपनवा है, शरीर की सबसे छोटी रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या है? ए कोशिका, बी ऊतक, सी अंग, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है ए कोशिका। कोशिका कोशिका के समूह को ऊतक, ऊतक से अंग और अंग से एक संपूर्ण जीव। तो सबसे छोटा क्या हुआ? कोशिका हुआ। प्रश्न संख्या छप्पनवा है, एक धातु जो द्रव के रूप में होता है। ए सोना, बी एल्यूमिनियम, सी पारा, डी चांदी। कई बार यह प्रश्न इस तरह भी आता है कि एक धातु जो कमरे के ताप पर द्रव होता है तो उसका भी विकल्प उत्तर यही होगा पारा। प्रश्न संख्या संतावनवा है कि डेंगू परजीवी का वाहक है। ए मादा एडीज मच्छर, बी घरेलू मक्खी, सी मादा एनाफिलीज मच्छर, डी कॉकरोच। तो सही विकल्प है ए मादा एडा एडीज मच्छर। यहाँ पे एनाफिलीज जो है वो मलेरिया का वाहक है बच्चों।
प्रश्न संख्या उनसठवां है, निम्नलिखित में कौन सा घोल विद्युत का कुचालक है? कुचालक का अर्थ क्या है? विद्युत का चालक ना हो, अच्छा चालक नहीं है। ए नींबू का रस, बी नल का पानी, सी सिरका, डी आसुत जल। तो इसका सही विकल्प क्या होगा? वेरी गुड, डी आसुत जल होगा, जिसे हम लोग शुद्ध जल भी बोलते हैं। बात करें नींबू के रस, नल का पानी और सिरका, इन तीनों में विद्युत का प्रवाह होगा, ये विद्युत के सुचालक हैं। यहाँ पे अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी ऐसी धातु है जिसके विद्युत लेपन के द्वारा किसी वस्तु की चमक को बढ़ाई जा सकती है? ए लोहा, बी तांबा, सी एल्यूमिनियम, डी क्रोमियम। तो सही विकल्प है इसका डी क्रोमियम। क्रोमियम के विद्युत लेपन से हम किसी वस्तु की चमक को बढ़ा सकते हैं। प्रश्न संख्या साठ है, सूक्ष्म जीव कहाँ पाए जाते हैं? ए जल, बी मिट्टी, सी वायु, डी इन सभी जगह में। तो इसका सही विकल्प होगा बच्चा डी इन सभी जगह में, जल में, मिट्टी में, वायु में, तीनों जगह में सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। प्रश्न संख्या इकसठवां है, सबसे छोटा एक कोशिकीय जीव कौन सा है? ए माइकोप्लाज्मा, बी जीवाणु, सी अमीबा, डी ईस्ट। बताइए सही विकल्प क्या है? तो सही विकल्प है बच्चों ए माइकोप्लाज्मा। माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा एक कोशिकीय जीव होता है। बासठवां प्रश्न है, जंतु के शरीर में पाए जाने वाली सबसे लंबी कोशिका है। ए तंत्रिका कोशिका, बी पेशीय कोशिका, सी अंड कोशिका, डी हड्डी की कोशिका। सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका जंतु के शरीर में पाई जाने वाली सबसे लंबी कोशिका होती है। प्रश्न संख्या तिरसठवां है, प्रोटीन का निर्माण का संश्लेषण होता है। A ribosome, B lysosome, C Golgi काय, डी माइटोकॉन्ड्रिया। बताइए सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है ए राइबोसोम। राइबोसोम में प्रोटीन का निर्माण होता है, इसे प्रोटीन फैक्ट्री भी कहते हैं। क्या होगा? राइबोसोम। चौसठवां है, पादप कोशिका का सबसे बाहरी आवरण कहलाता है। ए शिरा विन्यास, बी कोशिका भित्ति, सी कोशिका झिल्ली, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प हमारा है बी कोशिका भित्ति, उसे हम लोग कोशिका भित्ति कहते हैं।
पैंसठवां प्रश्न है, सजीवों में अनुवांशिक गुणों का वाहक है। ए जीन, बी प्लाज्मा झिल्ली, सी कोशिका द्रव्य, डी माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसका सही विकल्प है ऑप्शन ए जीन। जीन सजीवों में अनुवांशिक गुणों का वाहक होता है। जीन के ही द्वारा एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी उसके लक्षण आते हैं, उनके अनुवांशिक गुण आते हैं। प्रश्न संख्या छियासठवां है, कौन सा जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित करता है? एनोफिलिस, एंटीबायोटिक, लैक्टोबैसिलस, इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है सी लैक्टोबैसिलस जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित करता है। सड़सठवां प्रश्न है, सबसे पहले कौन सा प्रतिजैविक खोजा गया? A penicillin, B streptomycin, C tetracycline, D इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है ऑप्शन ए पेनिसिलिन। जितने भी बच्चे मन लगा के देख रहे हैं बच्चा, आप विश्वास कीजिए आपको यही प्रश्न आप बार बार धन्यवाद दोगे एग्जाम के समय कि सर हमने उस समय मेहनत की थी, आज हमें सारे उत्तर याद है, आज हम सभी कर रहे हैं। तो ध्यान से पढ़ती है बच्चा। और हमने सड़सठ प्रश्न को कर लिया, यानी सिक्सटी सेवन परसेंट हमारा समाप्त हो गया है। बस इसके बाद हम लोग जल्दी जल्दी से करते हैं। अड़सठवां है, कौन से धातु विद्युत की सबसे अच्छी चालक है? ए लोहा, बी चांदी, सी एल्यूमिनियम, डी तांबा। तो सही विकल्प है बी, ऑप्शन बी चांदी जो है विद्युत की सबसे अधिक चाल, अच्छी चालक होती है। उनहत्तरवां है, कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली अधातु है। देखिए यहाँ पे अधातु लिखा हुआ है, धातु बोल रहा था तब तो पारा सही है, लेकिन अधातु है। क्लोरीन, ब्रोमीन, नाइट्रोजन, आयोडीन। सही विकल्प है बी ब्रोमीन। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था ब्रोमीन अधातु में। कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहने वाली धातु है पारा, कैल्शियम, मैग्नीशियम, सोडियम। तो सही विकल्प है ए पारा। हमने अभी इस प्रश्न को किया था। इकहत्तरवां प्रश्न है, हाइड्रा में जनन की विधि है। ए बहुविखंडन, बी खंडन, सी मुकुलन, डी द्विविभाजन। तो यह प्रश्न मैंने कम्युनिटी पोस्ट पे भी डाला था। तो इसका सही विकल्प होगा सी मुकुलन। उसमें एक उभार होता है और बाद में वह स्वतंत्र हाइड्रा बन जाता है। खंडन, खंडन बात करें तो ये अमीबा में होता है। एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रों की संख्या कितनी होती है? एक, दो, तीन या चार? सही विकल्प है ए एक। इसमें एक केंद्र होते हैं। निम्न निम्न बलों में कौन सा संपर्कित बल है? ए गुरुत्व बल, बी चुंबकीय बल, सी घर्षण बल, डी स्थिर वैद्युत बल। तो चुंबकीय गुरुत्व बल क्या होता है? जो पृथ्वी हर एक वस्तु को अपनी ओर आकर्षित करती है, गुरुत्व बल होता है। चुंबकीय बल घर्षण बल, स्थिर विद्युत बल। तो स्थिर विद्युत बल भी यहाँ पे संपर्कित बल है। मादा युग्मनज तथा नर युग्मनज की विधि कहलाती है। निषेचन, परागण, युग्मनज, इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प क्या है बताइए? सही विकल्प है ए निषेचन, उसे निषेचन कहते हैं। और यहाँ पे सही विकल्प है ऑप्शन ए। प्रश्न संख्या पचहत्तर है, किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ है? ए कार्बन, बी जल, C oxygen, D carbon dioxide. तो सही विकल्प है ए, यहाँ पे सी ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जब तक मिलते रहेगा तब तक आग जलता रहेगा, तो यहाँ पे पोषक पदार्थ ऑक्सीजन होगा। छिहत्तरवां प्रश्न है, खाना पकाने के लिए सबसे अच्छा ईंधन कौन सा है? ए लकड़ी, बी कोयला, सी एलपीजी, डी हाइड्रोजन। तो इसमें सही विकल्प है सी एलपीजी। एलपीजी का पूर्ण रूप मैंने आपको प्रश्नों में ही करवाया है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। क्या होगा? Liquefied petroleum gas. सतहत्तरवां प्रश्न है, निम्नलिखित में किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? ए लकड़ी, B kerosene, C hydrogen, D LPG. तो इसका भी विकल्प होगा एलपीजी, यानी option D liquefied petroleum gas. अठहत्तरवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ अदहनशील है? अदहनशील का अर्थ क्या है कि जो ना जले। लकड़ी जल जाएगा, पेट्रोल इसमें आग पकड़ लेगा, कोयला जल जाएगा, पत्थर पत्थर नहीं जलेगा। तो ऑप्शन डी पत्थर अदहनशील है। स्त्रियों में होने वाले मासिक स्राव की सामान्य अवधि क्या है? बाईस दिन, पैंतीस दिन, चौदह दिन या अट्ठाईस दिन। मासिक यानी महीने में होने वाला अट्ठाईस दिन, लगभग अट्ठाईस दिन यहाँ पे सामान्य अवधि होती है। पुतली का आकार कम रोशनी में क्या होता है? बढ़ जाता है, घट जाता है, समान रहता है, इनमें से कोई नहीं। तो पुतली का आकार बढ़ जाता है। आश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी है? बीस हर्ट्ज से कम, बीस हर्ट्ज से अधिक, दो हज़ार हर्ट्ज, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही विकल्प है ऑप्शन ए बीस हर्ट्ज से कम। पराश्रव्य ध्वनि की आवृत्ति कितनी है? दो हज़ार हर्ट्ज से अधिक, दो हज़ार हर्ट्ज से कम, बीस हर्ट्ज, दो हर्ट्ज। तो सही विकल्प है ऑप्शन ए दो हज़ार हर्ट्ज से अधिक पराश्रव्य ध्वनि होती है।
टूटता तारा को कहते हैं धूमकेतु, उल्काएं, क्षुद्रग्रह, उल्कापिंड। तो सही विकल्प है ऑप्शन बी उल्काएं, उसे हम लोग उल्का कहते हैं। सेल्यूलोज का शुद्ध रूप क्या है? कागज, प्लास्टिक, रबड़, इनमें से कोई नहीं। सही विकल्प है ऑप्शन ए कागज। प्रति सेकंड होने वाले कंपनों या कंपनियों हो गया है, यहाँ पे होगा कंपनों। कंपनों की संख्या को कहते हैं आवृत्ति, आयाम, आवर्तकाल, इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है आवृत्ति, यहाँ कंपनियों नहीं है, कंपनों है। तो उसे हम लोग क्या कहते हैं बच्चा? उसे हम लोग आवृत्ति कहते हैं। अप्रिय ध्वनि को कहते हैं ए संगीत, बी शोर, सी बल, डी इनमें से कोई नहीं। तो उसे हम लोग शोर बोलते हैं। जो हमारे कानों को सुनने में ठीक ना लगे उसे अप्रिय ध्वनि बोलेंगे या फिर हम लोग शोर बोलेंगे। सत-, सतासीवां प्रश्न है, राइजोबियम नामक जीवाणु किस फसल की जड़ में पाए जाने वाले ग्रंथियों में उपस्थित होते हैं? ए रेशेदार फसल, बी फलीदार फसल, सी अनाज फसल, डी इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प है हमारा बी फलीदार फसल। फलीदार फसल राइजोबियम नामक जीवाणु इसी के जड़ की ग्रंथियों में उपस्थित होते हैं। अठासीवां प्रश्न है, यदि आपतन कोण 30 डिग्री है तो परावर्तन कोण का मान क्या होगा? इसमें आपको मैंने आपको बताया कि आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। आपतन कोण 30 डिग्री है तो परावर्तन कोण भी 30 डिग्री होगा, ऑप्शन ए 30 डिग्री। सूर्य से पृथ्वी की दूरी कितनी है? 8 प्रकाश वर्ष, 8.3 प्रकाश वर्ष, 9.3 प्रकाश वर्ष, 10 प्रकाश वर्ष। तो ऑप्शन बी सही है, 8.3 प्रकाश वर्ष। सूर्य से सबसे दूर ग्रह कौन सा है? तो याद रखिए बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून। तो बुध सबसे सामने है, पृथ्वी तीसरे नंबर पे है, मंगल चौथे नंबर पे है, नेपच्यून सबसे अंतिम में है। तो ऑप्शन डी होगा। विखंडन द्वारा जनन निम्न में से किसमें होता है? अमीबा, हाइड्रा, पैरामीशियम, बैक्टीरिया। तो हाइड्रा में तो मुकुलम होता है, अमीबा में द्विखंडन द्वारा जनन होता है क्योंकि वह टूट जाता है दो भागों में और अलग-अलग अमीबा बन जाता है। सजीवों में पीढ़ी दर पीढ़ी निरंतरता को कौन सा प्रक्रम आवश्यक है? ए पाचन, बी श्वसन, सी जनन, डी परिसंचरण। तो सही विकल्प है सी जनन।
प्रश्न संख्या तिरानवे है, मनुष्य में जीवाणु द्वारा होने वाला एक सामान्य रोग है। ए खसरा, B typhoid, C malaria, D chicken pox. तो सही विकल्प क्या है? सही विकल्प है बच्चों बी टाइफॉइड। मनुष्य में जीवाणु द्वारा होने वाला एक सामान्य रोग टाइफॉइड है। चौरानवेवां प्रश्न है, मनुष्य में वायरस द्वारा होने वाला एक सामान्य रोग है। A polio, B typhoid, C malaria, D इनमें से कोई नहीं। तो सही विकल्प क्या है? वायरस द्वारा होता है, तो इसमें होगा पोलियो। कौन सा? पोलियो इसमें सही है। पोलियो किसके कारण होता है? तो हमने अभी पढ़ा पोलियो किसके कारण होने वाला रोग है? वायरस का, तो ऑप्शन डी होगा। डेंगू परजीवी का वाहक है। डेंगू हमने पढ़ा था मादा एडीज होगा, मादा एनाफिलीज बोले तो ये होगा मलेरिया का। संतानवा आवेश कितने प्रकार के होते हैं? एक, दो, तीन, चार। आवेश दो प्रकार के होते हैं, धन आवेश और ऋण आवेश, तो होगा ऑप्शन बी। पृथ्वी के भूपटल का कंपन क्या कहलाता है? भूकंप, ज्वालामुखी, तड़ित या चक्रवात। तो पृथ्वी के भूपटल का एकाएक डोलना भूकंप कहलाता है और इसमें सिस्मोग्राफ के द्वारा नापते हैं। रिक्टर पैमाने पर इसकी तीव्रता की जांच होती है। भूकंप की तीव्रता मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? स्केल, रिक्टर पैमाना, तुला, इनमें से कोई नहीं, तो रिक्टर पैमाना बोलते हैं। अंतिम प्रश्न, प्रश्न संख्या एक सौ। अम्ल वर्षा का प्रमुख अवयव है सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, एक और दो दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल दोनों होते हैं। आपको स्कोर जरूर बताना है कि आपका सौ में कितना स्कोर रहा, ईमानदारी से बताइएगा बच्चा, चूँकि ईमानदारी से आप अभी बोल दो कि सही सर हमारा अच्छा है या नहीं, आपको अपने से देखना है बच्चा, आप कोई आपको यहाँ पे नहीं जानने वाला है। देखिए इसमें एक आपका फ़ायदा है कि आप अपनी जांच खुद से कर रहे हो, तो यह सबसे सर्वोत्तम जांच होती है बच्चों। आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और प्लीज़ बच्चा भारतवर्ष Classes को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में।